Actress संभावना सेठ ने अपने पिता को जस्टिस दिलवाने के लिए दिल्ली के जयपुर गोल्डन Hospital के साथ लीगल लड़ाई शुरू कर दी है। संभावना सेठ सोशल मीडिया के थ्रू भी इस Hospital पर बहुत सारे गंभीर आरोप लगा चुकी है और अब उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि आखिर उनके पिता के साथ क्या कुछ हुआ, जिसके बाद उन्होंने Hospital के खिलाफ ये मोर्चा खोला है। संभावना सेठ ने कहा कि मेरे पिता को कोविड डिटेक्ट होने के चार दिन बाद, यानी कि 30 अप्रैल को उन्हें दिल्ली के जयपुर गोल्डन Hospital में एडमिट करवाया गया, जहां पर उनके कुछ टेस्ट हुए और टेस्ट होने के बाद Hospital वालों ने आश्वासन दिया कि कुछ ही दिनों में सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम भी थोड़े रिलैक्स हुए कि सब ठीक हो जाएगा और पापा बिल्कुल सही हाथों में है। इसके आगे संभावना ने जो बताया वो वाकई में शॉकिंग था। संभावना कहती है कि उसी दिन मेरे भाई जब Hospital में गए तो उन्होंने देखा कि मेरे पापा के दोनों हाथ बंधे हुए हैं, जिसके बाद मेरे भाई ने पापा के हाथ खोले, जिसके बाद Hospital वालों को इस बारे में सवाल किए गए। संभावना कहती है कि 7 मई को मेरे भाई का मुझे कॉल आता है और मुझे बताया जाता है कि पापा को ऑक्सीजन लगाई गई है, जबकि उनका ऑक्सीजन लेवल 90 और 95 के बीच था। मुझे लगा कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए, इसीलिए मैं तुरंत मुंबई से दिल्ली भागी। संभावना कहती है कि जब मैं Hospital पहुंची तो मैंने देखा कि मेरे पापा के हाथ पैर बेड से बांधे हुए हैं। जब मैंने Hospital वालों से पूछा कि ऐसा क्यों किया हुआ है तो उन्होंने कहा कि ऐसा इसलिए कहीं वो ऑक्सीजन का मास्क ना निकाल दें। वहां मेरे पापा के पास देखने वाला कोई भी नहीं था। Hospital की अव्यवस्था देखकर मैं वाकई में शॉक्ड रह गई और मैंने वहां पर वीडियो लेना शुरू कर दिया। तभी Hospital वालों ने मुझे रिक्वेस्ट की कि मैं ये वीडियो डिलीट कर दूं। पापा को ऐसे देखने के बाद मैं सीनियर डॉक्टर से मिलने के लिए भागी, जिसके बाद मुझे एक डॉक्टर मिला जिसने मुझे पापा की हेल्थ के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि पापा की हेल्थ ठीक है और वो किसी को भेज रहे हैं पापा का ध्यान रखने के लिए। लेकिन कुछ दिनों बाद मुझे बताया जाता है कि पापा को कार्डियक अरेस्ट आया है। मैं पापा से मिलना चाहती थी, लेकिन उन लोगों ने मुझे रोक दिया और थोड़ी देर बाद मुझे बताया गया कि मेरे पिता की डेथ हो गई है। संभावना कहती है कि मुझे लगता है कि इन लोगों को पहले से ही सब पता था। मेरे यही सब कुछ सवाल है जिसके जवाब मुझे चाहिए और इसीलिए मैंने इस Hospital को लीगल नोटिस भेजा है। आपको बता दें कि संभावना सेठ ने Hospital की एक वीडियो भी अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट की है, जिसमें उन्होंने उस नर्स को दिखाने की कोशिश की है जिस नर्स ने पल्ला झाड़ दिया था और कह दिया था कि यहाँ बहुत लोग हैं, हमें उनको भी देखना है। और उसके कुछ ही समय बाद संभावना के पिता की डेथ हो गई थी। संभावना को उस नर्स का नाम नहीं पता है, ना Hospital वालों ने उस नर्स के बारे में कुछ जानकारी दी। संभावना ने सोशल मीडिया पर उस नर्स की फोटो शेयर करते हुए कहा कि इसका पता बताइए मुझे जल्दी से जल्दी, ताकि इस तरह के लोगों के खिलाफ मैं एक्शन ले सकूं और किसी और के पिता इस तरह से ना मर जाए। वाकई में संभावना ने जो कहानी सुनाई है वो वाकई में दुख देने वाली है और इसी चीज़ से समझा जा सकता है कि जब सेलिब्रिटीज़ जिनके पास इतने कॉन्टैक्ट्स होते हैं, उनका इतना नेटवर्क होता है, थोड़ा इन्फ्लुएंस भी होता है उनका, उसके बावजूद उन्हें ये सब झेलना पड़ रहा है तो आम जनता के साथ तो क्या हो रहा होगा? और जो हुआ भी होगा तो वो जाके बताए किसको, क्योंकि उन्हें कौन सुनेगा, उनके पास प्लेटफॉर्म कहाँ है?